अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, founder and CEO of Makaan Solutions Private Limited. आपका सफ़र प्लॉट से मकान तक। इस वीडियो में आपको मैं जो नोवा सिटी के रिसेंटली कमर्शियल्स लॉन्च हुए हैं उसके हवाले से एक्सप्लेन करूंगा और कमर्शियल्स के लॉन्च होने के अलावा नोवा सिटी डेवलपर्स का जो दूसरा प्रोजेक्ट आ रहा है उसके हवाले से भी आपको इंट्रो एक्सप्लेन करूंगा कि नोवा सिटी का जो दूसरा प्रोजेक्ट Nova One के नाम से लाहौर में वाल्टन एयरपोर्ट, जो रिसेंटली गवर्नमेंट ने प्लॉट वाल्टन एयरपोर्ट को चेंज किया, उसकी लोकेशन उसको आउट ऑफ सिटी मूव कर दिया है और इसकी लोकेशन चेंज होने के बाद जो करंट ग्राउंड पे ज़मीन थी वाल्टन एयरपोर्ट की उसको कमर्शलाइज़ कर दिया है। उस कमर्शलाइज़ करने के बाद जो प्लॉट नंबर वन है जिसको नोवा सिटी डेवलपर्स ने बिडिंग में जीता है प्लॉट को, और बिडिंग में प्लॉट जो जीता है उस पर भी जो मतलब प्लॉट जो विन किया है उस प्लॉट पे अब जो कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होगी उसकी डिटेल्स भी बताऊँगा। और सबसे पहले नोवा जो कमर्शियल्स रिसेंटली लॉन्च हुए हैं जिनका साइज़ था चार मरला और आठ मरला, उसके हवाले से एक्सप्लेन करूँगा। तो बात करते हैं जी नोवा सिटी में जो रिसेंटली चार मरला और आठ मरला कमर्शियल प्लॉट्स लॉन्च हुए उसके हवाले से। सबसे पहले जी नोवा सिटी में इससे पहले कोई कमर्शियल प्रोडक्ट लॉन्च नहीं हुई थी और कमर्शियल प्रोडक्ट में पहले नोवा सिटी चूँकि अप्रैल 2021 में स्टार्ट हुआ था और उसमें पहले जो फर्स्ट रेट के रेजिडेंशियल प्लॉट्स आए थे जिसमें पाँच मरला उन्नीस लाख पचास उन्नीस लाख पचानवे हज़ार, दस मरला सैंतीस लाख पचास हज़ार और कनाल का प्लॉट बहत्तर लाख पचास हज़ार पर लॉन्च किया गया था। सेकंड फेज़ में जो रेजिडेंशियल प्लॉट्स लॉन्च किए गए थे वो लॉन्च किए थे Esportes Block के, जिसमें जो आठ मरला के प्लॉट और चौदह मरला के प्लॉट लॉन्च किए थे। आठ मरला के जो प्लॉट थे चालीस लाख चालीस हज़ार रुपये और जो चौदह मरला का प्लॉट था सतासठ लाख पचास हज़ार का, जो टेन परसेंट डाउन पेमेंट पर आप बुक कर सकते हैं। ये तो दो हो गए रेजिडेंशियल कैटेगरीज। थर्ड इसके बाद जो कमर्शियल कैटेगरी लॉन्च की गई थी, पहली कमर्शियल कैटेगरी उसमें था सिर्फ दो साइज़ के प्लॉट थे, चार मरला कमर्शियल और आठ मरला कमर्शियल। चार मरला कमर्शियल जो थे हंड्रेड स्क्वायर यार्ड का प्लॉट या आठ मरला कमर्शियल टू हंड्रेड स्क्वायर यार्ड का प्लॉट लॉन्च होने के बाद एक ही दिन में सेल आउट हुए। ये बहुत बड़ी विक्ट्री होती है किसी भी डेवलपर के लिए जिसने भी मार्केट में रिसेंटली छः महीने पहले अपना Introduction दिया हो और उसके साथ ही उस कमर्शियल प्लॉट की इतनी रैपिडली सेल हुई और आज की डेट में मार्केट में वो कॉमनली प्रॉफिट पर ट्रेड हो रहे हैं। यानी आप कहीं से कहीं से पता करें तो आपको कॉमनली एक लाख प्लस माइनस की आवाज़ आती है प्रॉफिट की, जो आज की डेट में मार्केट में इस वक्त रेशो चल रही है प्रॉफिट की डिमांड पर। अब आते हैं जी सेकंड इसी कमर्शियल के हवाले से कि इस कमर्शियल की फ्यूचर में क्या होगा और आने वाले दिनों में इस पर क्या एक्टिविटी होगी। देखें अभी कमर्शियल जो होता है ना, पहला रेट किसी भी सोसाइटी का A B C whatever the case में भी, उसमें होता है कि पहले रेट कमर्शियल जो होते हैं वो हमेशा विन विन सिचुएशन पे होते हैं। जो भी इन्वेस्टर लेंगे, जो भी एंड यूज़र लेंगे या जो भी इनफरादी तौर पर भी प्लॉट लेते हैं लोग, उन प्लॉट्स के लिए सबसे अहमियत के हामिल ये बात होती है कि वो पहला रेट है। अभी जब नोवा सिटी फ्यूचर में जाकर डिलीवर करेगा, एनओसी आएगा, उसके बाद जब उसका इंटरचेंज बनेगा, सो फार एंड सो ऑन, जो भी एक्टिविटी साइट पे होगी उसका जो डायरेक्ट इंपैक्ट आएगा वो दो प्लॉट्स पे आएगा। एक जो पहली प्राइस के रेजिडेंशियल प्लॉट्स ऑफर किए गए, जैसे पाँच मरला के प्लॉट्स, दस मरला के, कनाल के, आठ मरला के, चौदह मरला के, और ये जो प्लॉट सारे ऑफर किए गए, इन प्लॉट्स के साथ साथ अभी जो कमर्शियल प्लॉट्स ऑफर किए गए चार मरला और आठ मरला के, इन सब प्लॉट पे इस पर बड़ा पॉजिटिव इंपैक्ट आएगा with the passage of time, क्योंकि ये पहले रेट्स हैं।
अब with the passage of time जब इन पहले रेट्स पे सोसाइटी में कोई भी काम होता है, let's say main boulevard 220 feet wide, जब उस पर कंस्ट्रक्शन कॉमनली आगे बढ़ती है तो इनके रेट्स ऊपर जाएंगे। सेकेंडली अभी करंट मार्केट रेट जो है वो एक लाख प्रॉफिट है प्लस माइनस। सेकेंडली जब इसके साथ अभी वहाँ पे कमर्शियल Esportes Block का प्रॉपर इनाग्रेशन होगा, रेट्स ऊपर जाएंगे, फिर इंटरचेंज जब बनेगा रेट्स ऊपर जाएंगे। जब सोसाइटी में डेवलपमेंट की रैपिड पेस आगे बढ़ती जाएगी, रेट्स ऊपर जाते जाएंगे। ये कॉमन फिनोमेना है किसी भी सोसाइटी में। तो ये जो बातें आने वाले कमर्शियल अभी रिसेंटली तकरीबन चार से पाँच दिन हो गए हैं कमर्शियल्स को, और वो एक लाख की प्रॉफिट की मार्जिन टच कर गए हैं। आप देखेंगे यही profit margin within no time आपको देखेंगे कि वन मिलियन प्लस चले जाएंगे। ये होगी कमर्शियल प्लॉट्स की एक्टिविटी जो रिसेंटली नोवा सिटी में हुई उस हवाले से। अब सेकंड जो Nova City developers का फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है, वो फ्लैगशिप प्रोजेक्ट कौन सा है? अब फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है वो लॉन्च हो रहा है लाहौर में, जिसमें वॉल्टन एयरपोर्ट के साथ जो प्लॉट नंबर वन था जिसको बिडिंग में विन किया, और उस प्लॉट पे भी जो डिज़ाइन है उसको डिज़ाइन करने वाली कंपनी जिसका पाकिस्तान में इससे पहले कोई आर्किटेक्चर नहीं है, कोई आर्किटेक्ट उन्होंने ऐसा कोई डिज़ाइन नहीं किया, कोई ऐसी उन्होंने चीज़ लाहौर में या किसी भी प्रीमिसेस में पाकिस्तान में डेवलप नहीं की या डिज़ाइन नहीं की या कंस्ट्रक्शन नहीं की उसके हवाले से। अब उस कंपनी का नाम है कैसा मोंटी। कैसा मोंटी का इससे पहले जो है दुनिया में इटालियन फर्म है जिसकी पूरी दुनिया में इससे पहले आपके आर्किटेक्चर मार्वल्स देखने को मिलते हैं, जिसकी सबसे बड़ी एग्जांपल चाइना है। चाइना में उसकी आर्किटेक्चर मार्वल की एक सबसे बड़ी एग्जांपल ये है कि उसकी एक बिल्डिंग है बीजिंग में जिस पे ऑलमोस्ट पर ईयर वन मिलियन लोग विजिटर्स जाते हैं सिर्फ विजिट करने के लिए, बिल्डिंग को देखने के लिए कि उस बिल्डिंग को कैसे डिज़ाइन किया गया और उस बिल्डिंग में जिस लिहाज से उसको अच्छे तरीके से प्रॉपर एक स्ट्रक्चर तैयार किया गया और उसका डिज़ाइन, उसकी एलिवेशन, ओवरऑल वो एक मार्वल है। लोग उसको देखने जाते हैं कि उसको एक, जैसे आप अजूबा कहते हैं, इस तरह से कुछ बिल्डिंग्स होती हैं, कुछ फर्म्स होती हैं, वो ऐसे डिज़ाइंस बनाती हैं जिस डिज़ाइन को हमेशा लोग आप कह लें कि बहुत ज़्यादा उसकी तारीफ़ करते हैं, उसको बड़े प्रेस करते हैं उस डिज़ाइन को। जैसे आप सिंगापुर में देख लें तो आपको मल्टीपल बिल्डिंग मिलती है जिसमें आपको टॉप तक मतलब ग्राउंड प्लस फिफ्टी, फिफ्टी फाइव की बिल्डिंग होगी, लेकिन उसमें आपको प्रॉपर हॉर्टिकल्चर नज़र आएगा, फिफ्टी फाइव फ्लोर पे भी नज़र आएगा। इसके अलावा पेट्रोनास टावर देख लें मलेशिया में, इसके मतलब इतने मतलब फेमस बिल्डिंग्स हैं, एम्पायर स्टेट बिल्डिंग होगी, डिफरेंट बिल्डिंग्स हैं जिनके बारे में लोग बहुत अच्छे पॉजिटिव रिव्यूज़ रखते हैं। सेम गोज फॉर this कि कैसा मोंटी ने इससे पहले पाकिस्तान में कोई आर्किटेक्चर डिज़ाइन नहीं दिया, ये उनका पहला डिज़ाइन है। और ये लाहौर में जो Nova One के नाम पे प्रोजेक्ट आ रहा है ये एक हाई एंड लग्जरी प्रोडक्ट होगा। इस वक्त लाहौर में एज सच कोई बड़ा हाई एंड लग्जरी प्रोडक्ट नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा जो है ग्राउंड प्लस 24, 25, 26 गुलबर्ग के मेन बुलेवर्ड पे हैं प्रोजेक्ट, इससे बड़े प्रोजेक्ट नहीं है। <clears throat> अब इस प्रोजेक्ट के आने के बाद ये जी प्लस फोर्टी फाइव का प्रोजेक्ट है, यानी ग्राउंड प्लस पैंतालीस फ्लोर का, और ये पाकिस्तान की सेकंड टॉलेस्ट बिल्डिंग बन जाएगी। अभी for the time being Pakistan में सबसे टॉलेस्ट बिल्डिंग जो है वो कराची में है, सेकंड टॉलेस्ट बिल्डिंग जो है वो सेंटोरस इस्लामाबाद में है। इसके अलावा अभी कोई पाकिस्तान में कोई टॉलेस्ट बिल्डिंग नहीं है, लेकिन as soon as possible Nova One की कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होगी और इसकी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होने के बाद जब इसकी प्रॉपर डिज़ाइन मुकम्मल होगा और फिनिशिंग मुकम्मल होगी तो ये अपने ओन पे एक बहुत बड़ा मार्वल बन जाएगा और लाहौर की जो स्काई लाइन है उसमें बहुत बड़ा एक इजाफा होगा। ये Nova One की एक इंट्रो था।
जो मैंने कहा कि आम मेंबर्स को एक्सप्लेन कर दूं, जो नोवा सिटी में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं या नोवा सिटी में जिन्होंने प्रीवियस रिकॉर्ड है इन्वेस्टमेंट का, तो उसके हवाले से आपको एक ये इंट्रो वीडियो थी। बाकी इसमें कुछ चीज़ें मजीद ऐड कर दूं कि ये Nova One की लाहौर में अभी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो रही है, जो कैसा मोंटी स्टार्ट कर रहा है। ये जी प्लस फोर्टी फाइव की बिल्डिंग थी, ये किसी भी डेवलपर से बनाते तो अराउंड कंस्ट्रक्शन वाइज पचास साठ सत्तर करोड़ में इसी कंस्ट्रक्शन हो जानी थी। बट स्पेसिफिकली कैसा मोंटी को इसके लिए हायर किया गया, जिसके लिए सवा दो अरब के प्लस माइनस की अमाउंट है जो उसको पे की जा रही है, जिसकी बेस पे कैसा मोंटी उसको डिज़ाइन प्लस कंस्ट्रक्ट कर रहा है। एक बहुत बड़ा एक आर्किटेक्चर मार्वल जो है लाहौर की स्काईलाइन में आपको आने वाले दिनों में नज़र आएगा, क्योंकि इससे पहले लाहौर में ऐसा हाई राइज बिल्डिंग तो हैं, लेकिन इस तरह की बिल्डिंग कलमा चौक, वॉल्टन एयरपोर्ट, प्लॉट नंबर वन, जिसमें नीचे मॉल्स होंगे plus mix use commercial, malls के नीचे मिक्स यूज़ कमर्शियल होगा यानी कि शॉपिंग मॉल होगा, ऊपर वाले कुछ फ्लोर्स पे आप देख लेंगे आपको कॉर्पोरेट ऑफिसेज मिलेंगे, और उसके बाद फाइव स्टार होटल हैं दो से तीन जिनकी बात चल रही है, और उसके अलावा टॉप पे सर्विस्ड अपार्टमेंट होंगे जो हाई एंड लग्जरी को अकोमोडेट करेंगे। यहाँ पे आपको अगर आप सोचेंगे आपको सस्ते अपार्टमेंट्स मिलेंगे, चंद आप कह लें एग्जाम्पल के तौर पे दस पंद्रह हज़ार पर स्क्वायर फीट वाले, तो वो अपार्टमेंट्स यहाँ पे नहीं होंगे। यहाँ पे मिनिमम अपार्टमेंट जो होगा वो above than thirty thousand per square feet होगा, और जो आने वाले दिनों में लाहौर की स्काईलाइन के लिए एक बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि इससे पहले लाहौर में ऐसा कोई एक्टिविटी नहीं है। इस्लामाबाद में और कराची में है, लाहौर में एक्टिविटी बहुत होना ज़रूरी थी, तो उसको फुलफिल करने के लिए Nova city developers Nova one के नाम से प्रोजेक्ट लेके आ रहे हैं। So this was it from today. अगर आपको नोवा सिटी में डेवलपमेंट के हवाले से या कोई बुकिंग के हवाले से मालूमात चाहिए हो तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो देखने के लिए खुदा हाफिज़।